हालो दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूट्यूब के निश्टेटिव और इग्जामेन नॉलिज में आज हम लोग बात करेंगे कंप्रेट्व डिगरी यानि पॉजिट्व डिगरी को कंप्रेट्व डिगरी को सुपरेट्व डिगरी में किस तरह से बदल जाता है इसके क्या क्या नियम है इस पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं तो तब से पहले तीन उधारण दिए गए तीन एक्जामपल दिए गए गया है जिसको हम लोग देख लेंगे कमला इच टाल बाइच टालर देन कमल और तीसरा उधारण बताय गया है अपसार इस दे कि साधार गुडों की तुलना की गई है साधार गुडों की बारे में बताय गया है कमल इच टाल वाए और दूसरे उधारण बताय गया है कि प्रेम इच टालर देन कमल यहां पर प्रेम और कमल दोनों के बीच में तुलना की गई है लंबाई को लेकर गए दोनों के बीच म से अपसार के तुलना की गई है तो पहले उधारण में केवल कमल के लंबाई के बारे में बताया गया है उसके लंबाई के बारे में बताया गया है यहां पर दो लोगों यानि कमल और प्रेम के लंबाई की तुलना की गई है और तीसे उधारण में अपसार को क्लास के सभी ब और comp약ly degree जो हैं या taller है ook यहां पर होता है जहां पर दो व्यक्ति या वस्ट का तुलने के जाती है तो वहां पर लेक्ति स्थित्स की तुछे मोहारी होगा कयाता है और superlety degree का प्रयोग करता है तो के तो जब 2 या 2 वेक्तियों के तुलना की जाए तो वहाँ पर comparative degree होगा जहां पर 2 या 2 से अधिक वेक्ति या वस्तियों के तुलना की जाए तो वहाँ पर क्या होगा superlative degree अब इसके बाद हम लोग कुछ उदाराट देख लेंगे कुछ नियम होते हैं जो positive degree से comparative और comparative से superlative degree बनाते समय प्रयोग की जाते हैं पहले नियम की बात करेंगे तो अधिकान्स adjective के बाद ER या EST लगाने से comparative और superlative degree बनाए जाते हैं जैसे कि black एक VCSR सब्द है एडजेक्टिव वर्ड है black क्या है black एक positive degree है black positive degree है इसको comparative degree में बदलने के लिए हम इस में ER जोड देंगे ER जोड देंगे तोや comparative degree में बदलब Gang और EST जोड देंगे तो या superlative degree में बदल जाताएगा उसी तरह से clever clever को comparative degree में बदलने के लिए हम यह चोड़ दें clever हो जाएगा और यह cleverest हो जाएगा cold का colder और coldest हो जाएगा तो एक यह नियम है इस तरह से हम positive degree को complete degree और complete degree को superiority degree में बदलते हैं दूसरे नियम के अमसार एक दूसरे कुछ जो एडिये कुछ word ऐसे होते हैं जो इस नियम के अमसार comparative और superlative degree में बिले जाते हैं जैसे कि अगर किसी भी word के अंत में e हो तो comparative degree बनाते समय क्यवल r जोडते हैं और superlative degree बनाते समय st जोड देते हैं जैसे कि able यानि कोई भी positive degree जिसके अंत में e हो कोई भी positive degree जिसके अंत में क्या हो e हो तो उसको comparative बनाते समय हम उसमें r जोड देंगे तो वह comparative हो जाएगा और st जोड देंगे तो वह superlative में बदल जाएगा जैसे able इस word के अंत में e है तो यहां पर हम comparative बनाते समय है इसमें r जोड देंगे तो यह comparative हो जाएगा और st जोड देंगे तो यह superlative हो जाएगा उसी तरह से brave, brave और brave rest हो जाएगा इस तरह से अन्य जो उधारत दियेगे है इस तरह से comparative से बदल जाएगे यदि positive degree के अंत में y है तो y के स्थान पर हम i लिखेंगे य के स्थान पर i लिखकर comparative degree यह जोड देंगे यह यह को हटाकर हम i लिखेंगे और उसके बाद e जोड देंगे तो वह comparative degree में क्या हो जाएगा बदल जाएगा उसके बाद उसको super degree में बनाने के लिए इस्टी जोड देंगे आई के बाद e इस्टी जोड देंगे तो वह comparative degree में बदल जाएगा जैसे कुछ उदाय दिया गया है dry word के अंत में y है तो y को हटाएगे और y के स्थान पर हम i लिख देंगे और उसके बाद e जोड देंगे तो यह comparative degree में बदल जाएगा नियम तीसरा यह दी positive degree के अंत में यह दी positive degree के अंत में y से पहले वावेल हो तो comparative degree में e यार तका superiority degree में e st जोड जोड एगे और y को i में नहीं बदल लेंगे y को i में नहीं बदल लेंगे यहाँ पर उधारण दिया गया है जैसे कि gay का gayr हो गया है तो यहाँ पर word के अंत में y हैं और y से पहले वावेल हैं इंग्लिस में पांच वावेल होते हैं a e i o u a e i o u जो हैं वावेल हैं तो यहाँ पर य से पहले ए हैं वावेल हैं या e भी रहे तब भी यह जो होगा य को हम i में नहीं बदलेंगे अगर y जो word हैं अगर किसी भी word के अंत में किसी भी सब्द के अंत में y आ रहा हैं तो य से पहले अगर वावेल हैं तो हम y को i में नहीं बदलेंगे य को as well as वैसे लिखेंगे उसके बाद er जोड़ देंगे तो यह कंप्रेटी डिग्री में बदल जाएगा और est जोड़ देंगे तो यह सूपरलेटी डिग्री में बदल जाएगा उसी तरह से ग्रे का ग्रेयर हो जाएगा और ग्रे एस्ट हो जाएगा सूपरलेटी डिग् नियम 4 यहां पर दिखाया गया है जी एक constant है और constant से पहले क्या है वावेल है आई वावेल पांच बताया गया है यहां पर आई है तो positive degree के अंत में constant से पहले कोई वावेल हो तो यहां पर देना है कि अंतिम words होगा जैसे जी है तो इसको हम दो बार लिखेंगे जी को क्या लिखेंगे दो बार यहां पर T है तो यहां पर दो बार T लिखेंगे इस तरह से जाए जाए जैसे कि बिग का हो जाएगा बिगेर और बिगेस्ट फैट का फैटर और फैटेस्ट फिट का हो जाएगा फिटर और फिटनेस्ट इसी तरह से अन्युदारण है नियम पांच पांच्वी नियम के वande क्वसर कुछ प्षिट ऐग्री को कंप्रेट ऐगरी में बखनने के लिए मोर क्वेड का उप्यूख करते हैं और प्रियोग में कहते हैं जैसे कि ब्यूटिफूल का improvement ब्णाने के लिए मोर प्रियोटिफूल और Het मेस्ट कि हम कुछ वर्ड को more और most उससे पहले लागा करें कि competitive और superiority degree में बदल सकते हैं नियम शिक्स कुछ एड्जेक्टिव की competitive और superiority बनने में उप्रूप किसे कोई भी नियम लागू नहीं होते हैं जैसे कि नहीं होगा एपने को और को और का करते हैं कि आपको यह वीडियो को लाइक करें सेर करें जैनलने को सब्सक्राइब करें थैंक्स पारवास e